हेलो दोस्तों, मैं हूं संतोष निगम, मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Back Bencherss Of Stocks. चलिए शुरू करेंगे आज के वीडियो को। जो भी लेवल्स हम लोगों ने डिस्कस किए थे nifty और bank nifty के, आ, उसके परफॉर्मेंस के analysis के साथ में शुरुआत करते हैं bank nifty के साथ में। तो गाइज़, कल के वीडियो का थंबनेल अगर आप लोगों ने देखा होगा तो हम लोगों ने डिस्कस किया था कि मार्केट में आज तेज़ी जो है वो आ सकती है। लगभग 500 पॉइंट का आज हम लोग को अपसाइड का मूव जो है वो देखने को मिला था। जब मार्केट यहाँ पे फॉल हो रहा था तो मैंने आप लोग को telegram पे एक जोन भी अपडेट कर दिया था। एग्जैक्टली इसी जोन से आज bank nifty ने रिवर्सल लिया था, यानी कि सी साइड में हम लोग को काफ़ी शानदार प्रॉफिट मिला है। और आप लोग इन कैंडल्स को देख करके एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्यों मैं अपने लेवल्स को मैजिकल लेवल्स जो है वो कहते रहता हूँ, कैसे ये पिन पॉइंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो है वो फेस करते हैं और इन्हीं लेवल से आप लोगों को रिवर्सल मिलता है। और एग्जैक्टली यही लेवल आ, मैंने telegram पे भी आप लोगों को दिया था कि ये लेवल जो है थर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड के दो इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे bank nifty के लिए चेज़ करने के लिए अपसाइड में। और हम लोग को एग्जैक्टली वही टारगेट मिला और वहाँ से फिर से पी साइड का ट्रेड जो है वो हम लोग का इनिशिएट हो गया था, यानी कि एक सी और एक पी में हम लोग को बहुत शानदार प्रॉफिट जो है वो देखने को मिला था। और यहाँ पे जब मैंने एक एग्रेसिव एंट्री करवाई थी आप लोगों से एक्सपेक्टेशन के साथ में कि ये जो जोन है ये breakout दे जाएगा, यहाँ पे हम लोग को 15 पॉइंट्स का जो लॉस हुआ था ऑप्शंस पे, उसके बाद में मैंने आप लोग को पोस्ट किया था कि आ, कोई बात नहीं, मैं इसे रिकवर जो है वो आप लोगों के साथ में करवा दूंगा। तो ये भी हम लोग को एक रिकवरी ट्रेड मिली थी जिसमें लॉस जो 15 पॉइंट्स का वो कवर होके भी उससे ज़्यादा बढ़िया लगभग यहाँ पे हम लोग को 250 पॉइंट्स की एट द मनी जो हम लोगों ने स्ट्राइक प्राइस ट्रेड किया था इसमें हम लोग को प्रॉफिट हो गया था, जो कि बहुत ही शानदार प्रॉफिट था। और उसके बाद में पी भी मैंने अपने प्रीमियम ग्रुप में ट्रेड करवाई थी जिसमें काफ़ी शानदार प्रॉफिट जो है वो आज के दिन में हम लोगों को देखने को मिल रहा है। और अगर हम लोग nifty के बारे में बात करेंगे तो nifty में भी देख लीजिए कंप्लीट हम लोग को एक रिवर्सल मिला था। एग्जैक्टली यही ट्रेंड लाइन कल मैंने आप लोग को दिखाया था, जिसे पूरे दिन भर में इसने breakout जो है वो नहीं दे पाया था। एग्जैक्टली इसी लेवल से ये बार बार रेजिस्टेंस लेकर के गिर रहा था, यानी कि आप लोग इन्हीं लेवल्स पे इसे पी साइड में भी ट्रेड कर सकते थे। और देख लीजिए कितना पिन पॉइंट रिवर्सल जो है वो आप लोग को एग्जैक्टली मिल रहा है। इसीलिए मैं आप लोग को कहते रहता हूँ कि ये सेम लेवल्स आप लोगों के लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का जो है वो काम करने वाले हैं। आप लोगों को इन लेवल्स को अपने चार्ट्स पे ड्रॉ करके रख देना चाहिए ताकि प्राइस एक्शन का सेटअप जब कभी भी बने तो आप लोगों को उसे कैच करने में ज़्यादा दिक्कत जो है वो नहीं होनी चाहिए। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिसे पेन और पेपर से इन लेवल्स को लिख करके रखते, तो लिख करके रखने से इसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि फिर अब आपको जो भी प्राइस एक्शन का सेटअप बनेगा वो आइडेंटिफाई आप लोग नहीं कर पाओगे। इससे अच्छा ट्रेडिंग व्यू पे अगर आप लोग का अकाउंट नहीं है तो फ्री ऑफ कॉस्ट में आप लोग ओपन कर सकते हो। सारे लेवल्स को एक दिन एडवांस में ही ड्रॉ करके रख सकते हैं ताकि live market आवर्स में जब भी प्राइस एक्शन का सेटअप बने तो आप लोग को कैच करने में उससे ज़्यादा दिक्कत ना आए।
और गाइस अगर मेरी प्रीमियम परफॉर्मेंस के बारे में अगर आप लोग बात करोगे तो यहाँ पे मैंने पूरा परफॉर्मेंस जो है वो नहीं लिखा हुआ है thirty three thousand two hundred P का टू हंड्रेड थर्टी टू से लेकर के थ्री हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ का इसने हाई लगाया था, जो कि हंड्रेड पॉइंट्स का हम लोग को यहाँ पे मूव दे करके गया था, जो कि यहाँ पे ten thousand approximately sixty thousand rupees यहाँ पे जो प्रॉफिट है आज के दिन का वो हो जाएगा। और जो फिफ्टीन रुपीज़ के लॉस के बात कर रहा था मैं आप लोग के साथ में, वो ये पंद्रह सौ रुपये का हम लोगों का लॉस जो है वो आज के दिन में एक हुआ था, जो कि पिछले छः से सात दिनों में से पहला स्टॉप लॉस था। बाकी काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस आज के दिन में रही थी, स्पेशली स्टॉक ऑप्शंस में भी। आप लोग जाकर के चार्ट पे इसका प्राइस एक्शन चेक कर सकते हैं कि किस टाइप का प्राइस एक्शन जो सेटअप है वो होने के बाद ही प्रो ट्रेडर जो है वो ट्रेड करते हैं। कई सारी चीज़ें वैसे भी आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट में सिखाता रहता हूँ, लेकिन डेली बेसिस पे आप लोगों को ऑब्जर्वेशन के लिए भी कुछ स्टॉक्स लगते हैं, सो इसलिए मैं ये सारी परफॉर्मेंस आप लोग के साथ में डेली बेसिस पे शेयर करते रहता हूँ। आप लोग जाकर के इसे भी एक बार चेक कर सकते हैं। बात करेंगे इस जो भी तीन BREAKOUT STOCKS में डेली बेसिस पे आप लोग के साथ में शेयर करता हूँ उसकी परफॉर्मेंस के साथ में शुरुआत करेंगे पहली स्टॉक के साथ में जो कि थी एशियन पेंट्स की। अब मार्केट में हम लोगों को गैप डाउन मिला था तो एशियन पेंट में भी गैप डाउन मिला, एशियन पेंट जो है वो नीचे आया था। यहाँ पे प्राइस एक्शन का सेटअप बना, यहीं से सी साइड की एंट्री बनी, एग्जैक्टली इसी लेवल पे Nifty ने भी अपना रिवर्सल जो है वो मीनवाइल स्टार्ट कर दिया था। तो आप लोगों को यहाँ पे सी साइड में काफ़ी शानदार प्रॉफिट हुआ। प्राइस एक्शन आप लोग नहीं जानते, कैंडल स्टिक पैटर्न नहीं जानते तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर लीजिए, इसके रिलेटेड वीडियोस मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट में पहले से अपलोड करके रखे हुए, बस जाकर के आप लोग को सीखना है, थोड़ा बहुत अपना टाइम इन्वेस्ट करना है analysis पे और चार्ट के रीडिंग पे, उससे सारी चीज़ें जो है वो और ज़्यादा क्लियर होती रहेगी आप लोगों के लिए। और यहाँ से फिर से और एक बार पी जो कि 2656 का हम लोगों ने वीक का लेवल डिस्कस किया था, यहाँ पे वो एक्टिवेट हो गया और हम लोग को पी में ऑल जो तीन लेवल्स थे उससे भी ज़्यादा प्रॉफिट मिला, यानी कि एक सी में और एक पी में हम लोग को काफ़ी शानदार दो ट्रेड्स में प्रॉफिट जो है वो एशियन पेंट्स में देखने को मिल रहा है। और अगर सेकंड चीज़ के बारे में बात करूँ, जो कि सेकंड गेम चेंजर करके मैंने आप लोग को टेलीग्राम पे कल मैसेज किया था कोटक Bank को, देख लीजिए कोटक Bank ने रिवर्सल लिया, एग्जैक्टली Bank nifty ने भी रिवर्सल लिया। पिन पॉइंट आप लोग को यहाँ एंट्री लिया था आप लोगों ने 1741 का हम लोगों ने जो लेवल डिस्कस किया था वो आप लोग को मिल गया। देन यहाँ से मार्केट जो है वो फॉल होना स्टार्ट हो गया। अब यहाँ पे आप लोग की प्राइस एक्शन पे एक एंट्री बनी थी, देन यहाँ पे breakout के बाद में जब इसने यहाँ पे रीटेस्ट किया था तो यहाँ पे फिर से और एक बार इस breakout पे और एक एंट्री मिली थी जिसमें आप लोग को पीई साइड में जो वो प्रॉफिट काफ़ी शानदार देखने को मिल रहा है। और जो थर्ड कॉल हम लोगों ने आज के दिन के लिए सेलेक्ट किया था वो था सीमेंस का, काफ़ी ट्रेंडिंग कॉल था ये आज के दिन में। देख लीजिए यहाँ ये लेवल हम लोगों ने डिस्कस किया था, उस लेवल के नीचे पीई में आप लोग का प्रॉफिट हुआ, देन प्राइस एक्शन का सेटअप बना अच्छे सा वॉल्यूम के साथ में। यहाँ से लेवल टू जो हम लोगों ने डिस्कस किया था वहाँ तक का आप लोग को अपसाइड का रैली स्टॉक में देखने को मिला था। और उसके बाद में एग्जैक्टली पिन पॉइंट देखिए इस लेवल को इसने टच किया और टच करने के बाद में और एक एंगल्फिंग कैंडल के साथ में इसमें फॉल हुआ, जो कि कम्प्लीटली वी शेप रिकवरी हम लोग इसे कहते हैं, वो हम लोग को मिला। एंड uh, फिर से पी में काफ़ी शानदार प्रॉफिट हुआ। सो एक बार पी, एक बार सी एंड then P और फिर से और एक बार सी में हम लोग को काफ़ी शानदार एंट्री देखने को मिली। यानी कि एक ही स्टॉक के अंदर आज के दिन में हम लोग को चार एंट्रीज मिली थी, चारों में काफ़ी शानदार प्रॉफिट हुआ है। यानी कि गाइस 232 एपिसोड्स तक जो भी थंबनेल में मैंने 99% की एक्यूरेसी आप लोग के साथ में क्लेम की है वो बरकरार है। कोशिश रहेगी 365 डेज तक इसे बरकरार रख सकूँ, लेकिन जो भी लोग कहते हैं कि Option buying में या फिर इंट्राडे में पैसा नहीं बनाया जा सकता, उनको भी एक जवाब मिल जाए सही से कि अगर सारी चीज़ों को आप लोग सही से करते हो तो फिर ऑप्शंस बाइंग या फिर Intraday trading में भी काफ़ी शानदार प्रॉफिट जो बनाया जा सकता है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप लोग मुझे टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, अगर वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि उसी से मेरा मोटिवेशन होता है और मैं और ज़्यादा लर्निंग वीडियोज़ जो है वो आप लोग को तक पहुँचा पाता हूँ। कल के दिन की पहली ब्रेकआउट स्टॉक रहेगी एल टी टी एस की। एल टी टी एस के पैटर्न के बारे में बात करूँ तो देख लीजिए यहाँ पे एक अच्छा सा volume end of the day में एंटर हो चुका है एंड यहाँ पे इसने एक सपोर्ट जो है क्रिएट करके रखा हुआ था, एग्जैक्टली इसी लेवल से हम लोग को एक बाउंस बैक मिल गया। तो 3303 के ऊपर ये बुलिश हो जाएगा, 314, 331 और 348 अपसाइड के लेवल्स रहेंगे, 3280 हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। और ये जो अपसाइड से पर्पल कलर का ट्रेंड लाइन आप लोग को दिख रहा है, ऑब्वियसली चीज़ है, यहाँ पे जाकर के इसे रेजिस्टेंस जो है वो फेस करेगी। ब्रेकआउट अगर हम लोग को मिल जाता है तो और बढ़िया हम लोग को अपसाइड का रैली जो है वो देखने को मिल जाएगा। इन केस अगर ये यही से घूम जाता है, क्योंकि यहाँ पे भी इसने एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट क्रिएट किया हुआ था जो कि अभी ब्रेकआउट के बाद में एक रेजिस्टेंस का काम करने वाला। अगर यहाँ से रिवर्स आ जाता है तो 3280 के नीचे वीक है, 268, 247, 227 डाउन साइड के लेवल्स रहेंगे, तो 3303 हमारा स्टॉप लॉस होने वाला। बात करें कल के दिन की दूसरी ब्रेकआउट स्टॉक के बारे में, वो रहेगी लालपत लैब की। लालपत लैब के पैटर्न के बारे में बात करूं, सबसे पहले तो वॉल्यूम देख लीजिए, काफ़ी शानदार है। यहाँ से एक रेजिस्टेंस आ रहा है, एग्जैक्टली पिन पॉइंट इसी को टच करके आज हम लोग को रिवर्सल मिला। 2028 के नीचे ये वीक है, 21, 13, 2003 डाउन साइड के लेवल्स है, तो 2040 आप लोग का स्टॉप लॉस। इन केस अगर यहाँ से कल थोड़ा सा हल्का सा गैप अप ओपनिंग आ जाता है हम लोगों को, और यहाँ से अगर ये बाई साइड में आ जाता है तो 2040 के ऊपर ये बुलिश रहेगा। 48, 60 और 75 अपसाइड के लेवल्स रहेंगे, तो 2028 आप लोग का स्टॉप लॉस रहेगा। अब जब भी आप लोग मेरे लेवल्स के साथ में ट्रेडिंग कर रहे हो गाइस, तो एक चीज़ पे आप लोगों को ध्यान रखना है कि कोई भी 5 मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल हमारे बाई अबोव के लेवल के ऊपर क्लोज होनी चाहिए। जब अगली कैंडल इसका हाई ब्रेक करेगी तो मैनुअली हम लोग अपने ऑर्डर्स को ट्रिगर करेंगे। और अगर इस लेवल को हम लोग अपने स्टॉप लॉस के तौर पर कंसिडर कर रहे हैं तो कोई भी 5 मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल हमारे लेवल के नीचे क्लोज होनी चाहिए। अगली कैंडल जब इसका लो ब्रेक करेगी तो मैनुअली हम लोग अपने ऑर्डर्स को जो है वो ट्रिगर करेंगे, ना कि इन नंबर्स पे हम लोग अपने ऑर्डर्स को पहले से लगा करके रखेंगे। साथ में जो भी 3 ब्रेकआउट स्टॉक्स आप लोग के साथ में शेयर करता हूँ, सारे के सारे फ्यूचर एंड ऑप्शन में लिस्टेड स्टॉक्स हैं। इसका मतलब ये है कि आपको, आप लोग इसके इक्विटी में, फ्यूचर पे या फिर ऑप्शन कहीं पे भी आप लोग इसके ट्रेड कर सकते हैं। अगर आप लोग ऑप्शंस को सिलेक्ट करते हैं तो एक चीज़ पे आप लोग को ध्यान देना होगा, जो भी स्ट्राइक प्राइस आप लोग सिलेक्ट करोगे वो या तो इन द मनी होनी चाहिए या तो एट द मनी होनी चाहिए, क्योंकि या तो इन द मनी होनी चाहिए या तो एट द मनी होनी चाहिए, क्योंकि आउट द मनी पे ट्रेड करने के सेटअप्स और लॉजिक जो होता है बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता है। बात करें कल के दिन की तीसरी BREAKOUT स्टॉक के बारे में, वो रहेगी एच डी एफ सी की। एच डी एफ सी को देख लीजिए, काफ़ी शानदार यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना हुआ था जो कि हम लोग को एक BREAKOUT कैंडल इस पे मिली थी और ये हम लोगों की एक रीटेस्ट कैंडल जो है वो हुई थी। साथ में ये जो रीटेस्ट होने वाली कैंडल है वो इस डबल बॉटम का यहाँ पे जो नेकलाइन है इस नेकलाइन के सपोर्ट को फेस करके हुई थी और क्लोजिंग भी इसके ऊपर मिला है। साथ में एंड ऑफ द डे इसमें काफ़ी शानदार वॉल्यूम भी एंटर हो चुका है। तो अगर ये two thousand two hundred, one hundred and twenty को क्रॉस कर पाता है तो 27, 30 और 48 के अपसाइड के लेवल्स फॉलो करेगा। 2105 हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। इन केस अगर ये फेक BREAKOUT होता है और यहाँ से कल अगर मार्केट नीचे आ जाता है ये स्टॉक, तो 2105 के नीचे ये वीक है। 2096, 85, 72 डाउन साइड के लेवल्स है, तो 2120 इसका स्टॉप लॉस होने वाला है। बात करेंगे NIFTY और BANK NIFTY के मेरे मैजिकल लेवल्स के बारे में। एक बार इसे डेली टाइम फ्रेम पर जाकर के चेक कर लेते हैं और उसका analysis कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो गाइस देख लीजिए, पिछले कुछ दिनों से हम लोगों को वॉल्यूम की कोई कमी नहीं दिख रही है अगर हम लोग बिगर टाइम फ्रेम्स पे देखेंगे। वैसे यूजुअली मैं बिगर टाइम फ्रेम्स ये वर्ड इसीलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मार्केट में बहुत गैप अप या फिर गैप डाउन की ओपनिंग्स आ रही हैं, सिर्फ इसी वजह से ये वॉल्यूम जो है वो स्मॉलर टाइम फ्रेम्स पे नहीं दिखता है। मार्केट गैप अप या फिर गैप डाउन हो जाता है और उसके बाद में साइड वेज हो जाता है। तो हम लोग को यहाँ पे एक चेंजेस इसमें है। एंड देन अगर मैं यहाँ पे जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस की कल के दिन से हम लोग बात कर रहे थे तो हम लोग एक बाउंस बैक मिला है यहाँ से जो आज के दिन के लिए प्रेडिक्टेड था, लेकिन आज के दिन का जो क्लोजिंग मिला है हम लोग को वो इस लेवल के नीचे मिला है और शेडो जो है वो इसकी इसके ऊपर मिल रही है। तो अगर कल के दिन में इसका डे लो चला जाता है, यानी कि ये दोनों दिन का, आज के और कल के दिन का अगर डे लो चला जाता है तो हम लोग को बहुत भारी भरकम गिरावट जो है वो NIFTY और BANK NIFTY दोनों में देखने को मिल सकती है। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग इंट्राडे ट्रेडर्स हैं, तो इंट्राडे के बेसिस पे कुछ लेवल्स आप लोग के साथ में मैं फ्यूचर के चार्ट पे शेयर करता रहता हूँ। फ्यूचर के चार्ट पे इसीलिए शेयर करता हूँ ताकि अगर कैपिटल बड़ा है, टाइम डीके के चक्कर में नहीं फंसना चाहते हैं तो आप लोग फ्यूचर पे ट्रेड कर सकते हैं। और अगर आप लोग ऑप्शन लवर है तो आप लोग इसे देख करके, यानी कि फ्यूचर को देख करके अपने ऑप्शंस को ट्रेड कर सकते हैं। इसका बेस्ट बेनिफिट ये होता है कि आप लोग को यहाँ पे वॉल्यूम दिखता है किसी भी BREAKOUT के टाइम पे अगर आप लोग ट्रेड कर रहे हैं तो वॉल्यूम के हिसाब से आप लोग डिसाइड कर सकते हैं ट्रेड लेना है या फिर नहीं लेना है। साथ में आप लोग यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट जो भी आप लोग इंडिकेटर्स यूज़ करते हैं वो भी लगा सकते हैं। तो 15,770 के ऊपर NIFTY का फ्यूचर इंट्राडे में बुलिश है। 811, 858, 903, 970 हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। इन केस बाइंग नहीं आता है तो 15,720 के नीचे ये वीक रहेगा। 677, 636, 15,585।
और 15,527 हमारे डाउन साइड के जो है वो लेवल्स होने वाले हैं। इसके बाद में चेक करेंगे हम लोग bank nifty के मेरे मैजिकल लेवल्स। इससे पहले एक बार इसका Prediction जो है वो देख लेते हैं। तो गाइस, जिस टाइप का सेटअप हम लोग को nifty में देखने को मिला था, थोड़ा सा डिफरेंट सेटअप जो है वो bank nifty में देखने को मिल रहा है। सपोर्ट के बारे में तो दोनों चीज़ों अपनी अपनी जगह पे सही है, लेकिन bank nifty के अगर क्लोजिंग के बारे में बात करूँ, क्लोजिंग प्राइस के बारे में, तो ये सपोर्ट के ऊपर हो गई है। लेकिन अगर nifty में हम लोग को फॉल मिल रहा है, इंटरनेशनल वर्ल्ड क्यूज़ भी अगर नेगेटिव आ रहे हैं, तो bank nifty में भी फॉल जो है वो आने की संभावना हम लोग यहाँ पे ले सकते हैं। आ, ये दोनों दिन का जो डे लो है ये हम लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। मिनिमम कोई भी अगर पाँच मिनट की कैंडल इसके नीचे क्लोज हो जाती है और अगली कैंडल अगर इसका लो लेकर के चली जाती है तो हम लोग को भारी भरकम गिरावट जो है वो nifty bank nifty दोनों में देखने को मिल जाएगी। और जैसे कि इंट्राडे ट्रेडर्स हैं तो bank nifty के फ्यूचर के कुछ लेवल्स आप लोग के लिए ड्रॉ करके रखे हुए हैं। अब साइड में ये जो पर्पल का कलर का ट्रेंड लाइन है स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा। 33,470 के ऊपर bank nifty का फ्यूचर बुलिश रहेगा। 561, 674, 791 और 930 हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। इन केस अगर यही से रिजेक्शन लेकर के नीचे आ जाता है तो 33,370 के नीचे ये वीक रहेगा। 281, 156, 33,047 और 32,901 हमारे डाउन साइड के लेवल्स रहेंगे। सो, दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे अपने बेहतरीन तीनों BREAKOUT STOCKS को डिस्कस किया है जिसकी एक्यूरेसी 99% की है एपिसोड नंबर 232 तक, और कोशिश रहेगी 365 डेज तक बरकरार रख सको। तो चैनल पे नए हैं, कुछ सीख रहे हैं आप लोग, पैसा कमा रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, वीडियो को लाइक करना ना भूलिए, और अगर telegram पे फॉलो नहीं कर रहे हैं तो आप लोग live market अपडेट्स के लिए मुझे telegram पे फॉलो कर सकते हैं। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे करके रखा हुआ है। Thank you so much guys.